Hi everyone, welcome back to my channel. Friends, आज हम बनाने वाले हैं थ्री लेयर्स केक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको बिल्कुल इजी तरीके से बनाना। सबसे पहले मैंने ये पाइनएप्पल स्पॉन्ज रेडी करके रखे हैं। मैंने तीनों स्पॉन्ज रेडी कर लिए हैं। ये फोर इंच की टिन में मैंने केक रेडी किया था, तो हम इसकी कटिंग कर रहे हैं। मैंने इस बेस शीट पर केक को रख लिया है। सबसे पहले केक की थ्री लेयर कटिंग करी है और मैंने ये वाटर में अपने सिंपल पानी में क्रश मिलाकर रखा है। थोड़ा सा पाइनएप्पल क्रश ऐड किया है जिससे इसका फ्लेवर बढ़ जाता है। सबसे पहले इसका स्प्रे किया है, फिर इसके ऊपर क्रीम को अप्लाई करेंगे, फिर उसके ऊपर पाइनएप्पल क्रश ऐड किया है। इसी तरीके से हमें हर लेयर में ऐसे ही करना है। अब सेकंड लेयर अप्लाई की है हमने, उसके ऊपर भी हमने यही स्प्रे करके और फिर क्रीम अप्लाई की है और फिर हम ये थर्ड लेयर रखते हैं। थर्ड लेयर को हमें पलटा कर रखना है। फिर से मैंने ये पानी का स्प्रे किया है और इसके बाद ये पाइपिंग बैग में मैंने क्रीम ऐड करके केक के चारों तरफ से क्रीम को फैला रही हूँ। फिर हमें नाइफ़ की हेल्प से क्रीम को इस तरीके से फैलाना है। सारे केक पर क्रीम को अच्छे से फैलाएँगे, फिर और क्रीम हम केक के ऊपर लगाएँगे। इस तरीके से केक में क्रीम लगाते जाएँगे हम। केक को पूरा क्रीम से कवर अप करना है। कंटिन्यू स्पैचुला को चलाते चलेंगे, क्रीम को फैलाएँगे। अब मुझे ये ऑरेंज कलर का बनाना है तो थोड़ी सी विपिंग क्रीम में मैंने ऑरेंज कलर यूज़ किया है। ऑरेंज फ़ूड कलर है ये, लिक्विड फ़ूड कलर, इसको मैंने क्रीम में मिक्स कर लिया है। फर्स्ट कोट फिनिशिंग हम कर चुके हैं। अब इस कलर्स की क्रीम से हम इसकी सेकंड कोट फिनिशिंग करेंगे। अब हम इस पर क्रीम को अच्छे से फैला दे रहे हैं और जहाँ कहीं से भी हमें क्रीम कम लगती है हम फिर से अप्लाई करेंगे नाइफ़ की हेल्प से। बस इसको नाइफ़ को हल्का तिरछा रखकर टर्न टेबल को घुमाते जाना है। पहले हम नाइफ़ की हेल्प से केक को फिनिशिंग देते हैं, फिर हम स्क्रैपर की हेल्प से फिनिशिंग देंगे, फिर मैंने डिज़ाइन वाले स्क्रैपर की हेल्प से फिनिशिंग दी है। अब जो केक के ऊपर साइड है वो आराम से हम हल्के हाथों से जितनी भी क्रीम है उसको आराम से फैलाएँगे, जिससे हमारी केक में फिनिशिंग आ जाए। हमारे साइड में केक में फिनिशिंग आनी चाहिए, क्योंकि बीच में तो हमारा दूसरा बेस आ जाएगा तो बीच में इतनी प्रॉब्लम नहीं है, बट हमारी साइड की फिनिशिंग जो दिखेगी वो प्रॉपर होनी चाहिए। ऊपर तरफ की फिनिशिंग को अच्छे से नाइफ़ की हेल्प से हमें फैलाते रहना है। अब ये बेस को फ्रिज में ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब ये मैंने थ्री पाउंड की टिन में ये केक बेस रेडी किया है। अब इसकी भी थ्री लेयर कटिंग करेंगे। ये इसकी थ्री लेयर कटिंग कर ली है। फिर से हम ये पानी का स्प्रे करेंगे, क्रश वाले पानी का। ये हमने ब्रश की हेल्प से फैला दिया है। अब इसके ऊपर हम क्रीम फैला रहे हैं, क्रीम अप्लाई करना है।
फिर इसके ऊपर हम क्रश लगाएँगे। क्रश को भी अच्छे तरीके से फैला लेना है। फिर हमने सेकंड लेयर रखी है। फिर से हमें पानी का स्प्रे करना है। फिर क्रीम को अप्लाई करना है। क्रीम लगाई मैंने। क्रीम को अच्छे तरीके से फैला देंगे अपने केक पर और फिर ये थर्ड लेयर अप्लाई करेंगे। अब फिर से हम इस पर पानी का क्रश करना है। पानी का स्प्रे करना है। हर लेयर पर स्प्रे करना बहुत ज़रूरी है। अब पाइपिंग बैग की हेल्प से क्रीम को अच्छे तरीके से केक के चारों तरफ़ लगाएँगे। अब नाइफ़ की हेल्प से हमें फिर से क्रीम को फिनिशिंग देना है। क्रीम से पूरा केक को कवर अप करेंगे और ये नाइफ़ की हेल्प से इस तरीके से क्रीम को फैलाएँगे। इसी तरीके से ऊपर तरफ़ भी क्रीम को हम फैलाएँगे और बस टर्न टेबल को घुमाते जाएँगे। नाइफ़ को हल्का तिरछा रख के टर्न टेबल को हमें घुमाते रहना है। और फिर फ़र्स्ट कोट फिनिशिंग करने के बाद सेकंड कोट में हम इस पर भी ऑरेंज क्रीम यूज़ करेंगे। फिर इसकी हम फुल फिनिशिंग करेंगे ऑरेंज कलर की क्रीम से। बहुत अच्छे से क्रीम को फैलाते जाएँगे। जहाँ कहीं से भी हमें क्रीम कम लगती है, हमें क्रीम को फिर से अप्लाई करना है, क्योंकि हमारे केक में फिनिशिंग अच्छी होनी चाहिए। अगर फिनिशिंग अच्छी है तो केक बहुत सुंदर आता है। अब साइड में हमने डिज़ाइन वाले स्क्रैपर से फिनिशिंग दे दी है और अब ऊपर ये हम नाइफ़ की हेल्प से एक्स्ट्रा क्रीम निकालेंगे। इसको हमें बिल्कुल हल्के हाथों से करना है। अब हमने इस बेस को भी फ्रिज में ठंडा होने के लिए रख दिया है। अब थर्ड लेयर में मैंने वन पाउंड के टिन में केक बेस को ना रखकर हाफ़ हाफ़ पाउंड में मैंने टू बेसेस रेडी किए हैं, जिससे कि केक की ऊंचाई आएगी। ये मैंने फ़र्स्ट लेयर रख दी है। अब इस पर हम स्प्रे करेंगे सबसे पहले और फिर हम ये क्रीम को अप्लाई कर रहे हैं। अब इसके ऊपर भी पाइनएप्पल क्रश ऐड करना है और फिर से सेकंड लेयर रख देंगे, फिर से पानी का स्प्रे करेंगे। अब क्रीम को अप्लाई किया, फिर इसके बाद क्रश ऐड किया। ये प्रोसेस हमें हर लेयर में करनी है। पानी का क्रश करना हर लेयर में ज़रूरी है, इससे हमारे केक में सॉफ्टनेस आती है। इस तरीके से क्रीम को देखिए फैला रहना है। अब ये इसके बाद हम इसकी फोर्थ लेयर रखेंगे, इस पर भी पहले स्प्रे करके फिर से क्रीम को अब मैं नोज़ल की हेल्प से पाइपिंग बैग में क्रीम ऐड करके केक के चारों तरफ़ से फिर से क्रीम से कवर अप कर दूँगी केक को और इस तरीके से क्रीम को फैलाएँगे। सब तरफ़ से क्रीम को अच्छे से फैलाना है। ये हमारी फ़र्स्ट कोट फिनिशिंग होगी।
फ़र्स्ट कोट फिनिशिंग बहुत ज़रूरी होती है, क्योंकि उसके बाद ही हमें फिर सेकंड कोट फिनिशिंग करनी होती है। अब केक स्लिप हो रहा था, इसलिए बीच में थोड़ी एक स्टिक लगा ली है, इससे केक स्लिप नहीं होगा। और फिर से क्रीम लगा रहे हैं। अब ये हमने ऑरेंज कलर की क्रीम अप्लाई कर रहे हैं। अब इससे हमें फुल फिनिशिंग देनी है केक को। ये मैंने फिर डिज़ाइन वाले स्क्रैपर से फिनिशिंग दी है। और बस इसके बाद फिर ऊपर से हमें हल्के हाथों से क्रीम को निकालना है। ये ऊपर की लेयर की फिनिशिंग हो गई हमारी। इस तरीके से हमने अपने सारे तीनों केक बेसिस में फुल फिनिशिंग दे दी है और केक को अच्छी तरीके से ठंडा होने रख दिया है। आप लोग ये ध्यान रखें कि जब कभी आप थ्री लेयर केक्स अगर बनाते हैं या टू लेयर्स बनाते हैं तो अगर आपके पास टाइम है तो आराम से पहले केक को ठंडा होने दें। अब ये हमने देखिए दोनों नाइफ़ की हेल्प से, पायलट नाइफ़ की हेल्प से दोनों तरफ़ से केक को पकड़कर फ़र्स्ट लेयर के ऊपर सेकंड लेयर अप्लाई कर दी है। ये काम बहुत आराम से करना है, बहुत सावधानी से और ये इस तरीके से हमने तीनों लेयर इस पर रख दी हैं। अब इसमें केक में जब हमारी लेंथ इतनी हो गई है तो इसमें सपोर्ट के लिए हमने एक स्टिक लगा दी है जिससे कि हमारा केक स्लिप ना हो। अब मैंने ये फ्लावर्स वाली नोज़ल से ये बढ़िया फ्लावर्स बनाकर केक में डेकोरेट कर दूँगी। फ्लावर्स बनाने की वीडियो भी मैंने अपलोड की हुई है, आप वहाँ से देख सकते हैं। इसी तरीके से ये कुछ फ्लावर्स बनाकर अब हम इस पर डेकोरेट कर देंगे। फ्रेंड्स, अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। ऐसे ही न्यू केक डिज़ाइंस देखने के लिए आप सबके प्यार सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। स्टार नोज़ल में क्रीम ऐड करके मैंने केक के चारों तरफ़ से इस तरीके से कवर कर देंगे। इससे ये हमारी बढ़िया सी बाउंड्री बनकर तैयार होती है, जो केक पर बहुत सुंदर लगती है। और अब केक पर मैं ये ग्रीन कलर की क्रीम भर के लीव नोज़ल में डालकर ये इस तरीके से लीव्स बना रही हूँ। ये केक फ्लावर्स के चारों तरफ़ हम लगा देंगे तो इससे केक अच्छा लगने लगता है। और ये सिल्वर स्प्रिंकल है, इसको मैंने केक पर सब तरीके से अच्छे से फैला दिया है। ये बहुत अच्छे लगते हैं और कुछ गोल्डन स्प्रिंकल्स मैंने फ्लावर्स पर लगा दिए। इस तरीके से हमारा सुंदर सा केक रेडी हो गया है। Thank you friends. अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.
तेज नहीं घुमा पा रहे।
मिलते हैं फिर न्यू केक डिज़ाइन के साथ।